हार फिक्स सैंसंग गैलक्सी नौट 3 डिस्प्ले नौट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैंसंग के डिवाइस पर अपन तो आपको किया से फिक्स करना होगा मैं आपको दोस्तों कुछ सॉलूइशनस बताऊंगा इसके रिगार्डिंग पर आपका प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर हो सकते हैं अगर यह सब्रोफ़idas के रिलेक्टेट क्गी पॉइलियज्फ Сबब्सकार पर अगर प्रोब्लम आ का एश्यू है तो आपको सिंप्ली टेग्निशन के पास जाके फिक्स करना होता है ठीक है लेकिन दोस्तों यहां पर मान दिजिए आपका स्क्रीन पे कोई पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहां पर आपको करना क्या है अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आ जाते हैं आपका जो केस है दोस्तों उसको देखिए ठीक है आपका जो बे रिमूफ करके देखिए ठीक है बेक कवर स्क्रीन गार्ड इस्टिकर्स तो उन सब को आप रिमूफ करके देखिए आपने स्क्रीन से और स्क्रीन को थोड़ा साफ करके देखिए क्योंकि दोस्तों अगर गाम वगएरा लग जाते तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकते ठीक है स्क्रिन को अच्छे कपरे से एक बर साफ करके देखें उसके वाद दोस्तो चेक करें, रिश्टार्ट करके, कि आपका problem solve या नहीं हो आई कई बार दोस्तों कई case में यही reasons रहते है basic reasons और basic solutions ठीक है काम हो जाते तो आप भी यह सबसे पहले करके देखे solve हो जाते problem ठीक है अगर problem solve नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप जाएए setting पर अपना storage चेक करें ठीक है अगर आपका storage दोस्तों completely consume हो चुका है storage फूल है तो storage को 40 परसन या फिर 30 परसन आप फ्री आप करें storage clean up करने के बाद दोस्तों applications चेक किजिए अगर कोई भी बैट application से जैसे की 3rd party application यहाँ पे कोई भी unknown website से install किया हुआ application तो उनको भी आप डिलेट करें अगर बहुत सारे application से तो उनको भी आप डिलेट करें अगर unused है तो थोड़ा सा mobile को free up करके देखिए ठीक है कई वर दोस्तों क्या होते मोबाइल लेक करते है फूल हो जाने के बाद तो हमें लगते यह आप डिस्प्रेय या डि तो ठीक है अगर इससे भी दोस्तो प्रोब्लेम आ रहा है तो आप टाच चेक करके देखिए ठीक है अपने मोबाइल पर टाच चेक करके देखिए उसके लिए दोस्तों आपको developer option चाहिए होगा यहाँ पे तो developer option दोस्तों मैं enable कर लेता हूँ तो दोस्तों about phone पर जाके आप आपको built number यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है software information के अंदर पर तो built number पर आपको साथ बार क्लिक करना है उसके बाद mobile pattern आपको भर देना है और यह developer enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहा पर है हमें वह search करना है तो last पर आपको मिल जाएगा तो उसमें जाए इनेबल होना चाहिए आप pointer location ओके तो यहाँ पर है अभी दोस्तों आपको क्या करना है screen पर आप slide करके देखे ठीक है इस तरह के से आपको draw करके देखना है screen पर अगर touch आपका काम नहीं करते तो touch यहाँ पर stop हो जाएगा और continue नीचे से होगा ठीक है यह running पर नहीं होगा अगर आपका touch इसी बीच में ठीक है प्रोब्लें करते तो touch जो है इस तरह के से यहाँ पर remove हो के दुबारा से new touch करना सुरू हो जाएगा ठीक है तो आपको पता लग जाएगा कि इस area में आपका screen पे touch problem है ठीक है ये touch issue है या फिर क्या problem है आपको यही से पता लग जाएगा अगर आपका जो है यहाँ पर touch का issue आ जाते तो touch काफी जादा means होगा तो आप क्या कर सकते ताच को change भी कर सकते या फिर display चेक करवा सकते किसी भी technician के पास जाके ठीक है तो इस तरह के से भी दोस्तों कई बार हम चेक कर सकते हैं सारी साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है software update करना है software update करने से दोस्तों आपके mobile पर काफी जारा improvement हो जाते जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है software को update करें और उसके बाद चेक करके देखे दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problem भी यहाँ पर सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से आप अपने problem को fix कर सकते बाई एनी चांस अगर problem solve ना हो तो जाके ही आप अपने mobile को factory reset करे उसके लिए दोस्त ठीक है अगर उसके बाद भी same problem ही है तो आप किसी भी technician के पास या फिर service industry पास जाके fix कर सकते वाइरिंग का issue हो सकते मा रबोट problem हो सकते डिस्प्ले खराब हो गया होगा ठीक है कुछ भी problem यहाँ पर हो सकते तो वो चेक करने के बाद यह आपको पता चलेगा ठीक है उनके पास एक मीटर होते उससे चेक करते तो उससे ही पता चलेगा तो इस सब्सक्राइब से दोस्तों डिस्प्ले स्क्रीन ताच प्रॉल्म हमें fix करना होते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने आओगा टैंक्स वर वाचिंग